तो गाइज़ आप बादल देखकर ही अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितनी तेज़ बारिश होने वाली है। और इसके बाद इतनी ज़ोर से बादल गरजा कि हमारी टीवी और सेटअप बॉक्स दोनों ही उड़ गया। आप देख सकते हो कि यहाँ पर टीवी नहीं लगी हुई है।
Guys, welcome back to my channel Richesh Mehra vlog और मैं हूँ रिचा। मैंने कल जो क्लिप देखी तो मैं आपको बता दूँ कि जी हाँ, बादल की गर्जन की वजह से हमारा टीवी और सेटअप बॉक्स दोनों ही उड़ चुका है। टीवी तो हमने बनाने दे दिया है और लेकिन जो सेटअप बॉक्स है तो वो सेटअप बॉक्स ख़राब नहीं हुआ, उसमें वो सेटअप बॉक्स का एडाप्टर होता है वो ख़राब हुआ है। तो thank God कि हमें सेटअप बॉक्स चेंज नहीं करना पड़ेगा, 150-200 में वो बन जाएगा। बट जो टीवी है, टीवी की मेन problem है क्योंकि टीवी हमारी फर्स्ट टाइम ख़राब हुई है। और मैं आपको बता दूं कि जैसे ही बादल गरजा तो बहुत ज़ोर से गरजा, उस समय बारिश नहीं हो रही थी। और इसके पहले भी हमारा सेटअप बॉक्स एक बार ख़राब हो चुका है। मैं आपको बता दूं कि कैसे ख़राब हुआ था। तो उस समय हुआ क्या था ना कि हम इसके पहले वाले घर पे रहते थे, तो उस समय मेरी आदत है जैसे ही बादल बहुत ज़ोर से गरजता है ना, मैं स्विच ऑफ कर देती हूँ। तो मैंने स्विच ऑफ कर दिया एंड बादल बहुत ज़ोर से गरजा। उस टाइम पे मे बी 1-2 साल हो चुका है उस बात को। तो उस समय बहुत सारे घरों में सेटअप बॉक्स उड़े थे, तो हमारी तो स्विच ऑफ थी, लेकिन बादल का गरजना, पानी वगैरह सब बंद हो गया। उसके बाद मैंने करीबन 3-4 घंटों के बाद मैंने जैसे ही स्विच ऑन किया, सेटअप बॉक्स अपने से उड़ गया। मुझे समझ ही नहीं आया कि ये हुआ क्या। तो तब से मैं क्या करती हूँ कि जो सेटअप बॉक्स और टीवी का जो प्लग होता है ना एक साथ, मैं वो ही निकाल के रख देती हूँ। अभी जो लास्ट टाइम हमारी टीवी और सेटअप बॉक्स उड़ा, तो वो टीवी अभी बनने गई है, तो मैं आपको बता देती हूँ कि वो कैसे उड़ा। तो उस समय भी बादल गरजना जस्ट स्टार्ट हो रहा था और हम बैठ के फिल्म देख रहे थे। और मैं आपको फिल्म का नाम बताऊँगी ना तो आपको भी लगेगा कि हमें वो फिल्म कितनी ज़्यादा भारी पड़ गई। तो हम देख रहे थे रोटी, जो एक रोटी के ऊपर पूरी फिल्म बनी हुई है। हमेशा उस फिल्म का मैंने छोटा छोटा पार्ट देखा हुआ है, अभी तक कि मैंने वो फिल्म कंप्लीट ही नहीं करी। तो उस दिन ऐसा लगा कि शायद मैं फिल्म पूरी देख पाऊँगी, बट क्यों अब भगवान जी नहीं चाहते कि वो फिल्म शायद मैं पूरी देखूँ। तो उसका सिर्फ लास्ट का थोड़ा सा सीन बचा हुआ था, तो हम देख रहे थे। तो मुझे लगा कि बादल गरजना भी स्टार्ट हुआ है, तो से पहले मैं टीवी ऑफ कर दूंगी, मीन्स मैं प्लग निकाल दूंगी। तो मैंने अपने हस्बैंड को बोला कि ये मूवी और कितनी बची हुई है, क्योंकि मैंने तो आगे का देखा नहीं था। तो मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने बोला थोड़ा सा ही बचा हुआ है। तो मुझे लगा चलो देख के मैं बंद कर देती हूँ। और उसके जस्ट 2 सेकंड के बाद बादल इतनी ज़ोर से गरजा, उस समय बारिश नहीं हो रही थी, और टीवी और सेटअप बॉक्स दोनों बूम हो गए। मुझे ऐसा लगता है कि एक रोटी जिसके ऊपर ये रोटी की मूवी बनी हुई है, वो एक रोटी हमें भी बहुत भारी पड़ गई। अभी पता नहीं कि कितना खर्चा आएगा, बट भारी तो पड़ गई हमें भी रोटी। आप लोग भी मेरे जैसे गलती बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि जो इलेक्ट्रिक सामान जो होता है उसकी कोई भी गारंटी नहीं होती, वो कभी भी कैसे भी उड़ सकती है। ये नुकसान कराने से अच्छा है कि आप पहले ही सतर्क हो जाओ और जैसी गलती मैं हमेशा छोटी छोटी करते रहती हूँ वैसी आप मत करो। ये ज़्यादा अच्छी बात है कि हमारी टीवी बन जाएगी और शायद आज शाम रात को ही मिल जाएगी, तो उसकी ज़्यादा टेंशन नहीं है। सबकी लाइफ में ऐसी छोटी मोटी प्रॉब्लम्स होती रहती है, तो इसीलिए आप ये छोटी छोटी चीज़ों का टेंशन नहीं लेना चाहिए। अगर बाई चांस बात ये होती कि हमारी टीवी नहीं बन पाती तो शायद मैं बहुत ज़्यादा टेंस हो जाती, क्योंकि फिर हमें नई टीवी लेनी पड़ती, एक और बड़ा खर्चा हो जाता। बट ठीक है, लकीली हमारी टीवी बन जाएगी। सेटअप बॉक्स का एडाप्टर हमने ला लिया है, तो जैसे ही टीवी आएगी हम टीवी स्टार्ट कर लेंगे। और गाइस आज का मौसम इतना ज़्यादा गंदा है ना कि रात में तो बहुत तेज़ बारिश हो रही थी, बट आप देख सकते हो कि मेरे फेस पे अभी कितनी ज़्यादा स्वेटिंग आ रही है पूरी। आज मैं पूरे 3-4 दिनों के बाद व्लॉग बना रही हूँ। मेरे व्लॉग में हाँ 3-4 दिन का तो गैप हो ही गया है, तो मुझे लगा कि क्यों ना मैं अब इसे स्टार्ट करती हूँ। और मैं आपको एक बात बता दूँ कि आज हमारे घर में कोई भी सब्ज़ी नहीं है, सारी सब्जियाँ ख़त्म हो गई है। और कल हमारा फास्ट है, मेरा और मेरे हस्बैंड का, तो मैं सोच रही हूँ कि आज मैं कुछ अच्छा बनाऊँ। डिसाइड नहीं कर पा रही हूँ कि आज मैं क्या बनाऊँ, तो पहले मैं सोच लेती हूँ, फिर मैं आप लोग से मिलती हूँ और आप लोगों को भी बताती हूँ कि आज मैं क्या बनाने वाली हूँ।
तो गाइज़ आप देख सकते हो कि बाहर में कितनी ज़्यादा धूप है और कितनी ज़्यादा गर्मी है।
तो मैंने डिसाइड कर लिया है कि मैं क्या बना रही हूँ। तो आज मैं बना रही हूँ बेसन की टुकड़ी। टुकड़ी को और भी लैंग्वेज में कुछ और भी बोलते होंगे, तो जो आपको समझ आता होगा तो फिर मैं आपको बता देती हूँ कि पहले बेसन का एक घोल बना के उसे थाली में जमाते हैं और जमाने के बाद उसे कट करते हैं, उसके बाद ग्रेवी बना के उसे डालते हैं। तो इस तरीके से हम बेसन की टुकड़ी बनाते हैं। बेसन की टुकड़ी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है और बहुत ही मसालेदार भी बनती है। बेसन की टुकड़ी कभी कभी खाने के लिए बहुत अच्छी होती है। सब्ज़ी हम लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद है, बट हम कभी कभी बनाते हैं, जब कोई सब्ज़ी नहीं होती है तब बनाते हैं, लेकिन वो बहुत ही टेस्टी और बनती है।
तो यहाँ पे लेके आए थे मेरे हस्बैंड दाल, जिसको गैया खींच के फाड़ दी। और यहाँ पे लाए थे कुछ सब्जियाँ। अभी तो सब्जियों का रेट इतना ज़्यादा आसमान छू रहा है कि टमाटर का रेट अभी चल रहा है 130 रुपये किलो। तो गाइस भले ही सब्जियां महंगी हो गई है, बट आपको तो पता ही है कि बिना सब्जियों के किचन में कोई भी काम नहीं चलता है।
तो अभी बज रहे हैं 8 और व्लॉग स्टार्ट करने के बाद भूल गई थी कि मैंने व्लॉग की एंडिंग नहीं करी है और मैं छत पे गई हुई थी टहलने के लिए, तो मैंने सोचा कि मैं कपड़े वगैरह भी धो लेती हूँ। तो आप देख सकते हो कि वहाँ पर मैंने कपड़े धो के रख दिए हैं। बिल्कुल 1% भी याद नहीं था कि मैं आज व्लॉग कर रही हूँ, इसलिए मैं भूल गई। इसलिए बीच में मैंने कोई भी वीडियो नहीं बनाई और जस्ट मैं अभी नीचे आई हूँ सारा काम ख़त्म करके और मैंने बस अभी फेस वॉश किया है। गाइज मैं आप लोगों को एक अपडेट दे देती हूँ कि टीवी बन के तो आ चुकी है, बट problem क्या हो रही है ना कि अब ये ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाती है। मैं जब टीवी का पावर हम यहाँ से ऑन करते थे तो फिर रिमोट से ऑन करना पड़ता था, बट अब ये हो गया है कि ये जैसे ही हम बटन ऑन करते हैं, आप देख लो, ये अपने आप ही स्टार्ट हो जाएगी, तो हमें रिमोट का यूज़ करना ही नहीं पड़ रहा है। आप देख सकते हो अपने से ही स्टार्ट हो गई। तो बस मैं अभी अपने लिए बना रही हूँ थोड़ी सी कॉफ़ी। आज मैं बहुत ज़्यादा ही थक गई और मौसम के कारण और ज़्यादा थकान हो रही है। आप देख, अब भी मैंने फेस वॉश किया है और वापस से स्वेटिंग स्टार्ट हो गई। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो please do like, comment, share and subscribe to my YouTube channel which is Richesh Mehra vlog. Bye guys.